हेलो दोस्तों, स्वागत है MK Sir inspiration के एक और बेहतर वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही सिंपल वे में oxikaran sankhya निकालना सीखेंगे। बहुत ही आसान है और इतना आसान है कि जिस तरह आप दूध में से मलाई निकाल कर खा जाते हो, उसी तरह से आज oxikaran sankhya निकालना आप सीख जाएंगे। इसमें कुछ बेसिक सी ट्रिक्स हैं ताकि आपको किसी भी एलिमेंट्स या कंपाउंड के oxikaran sankhya को रटना ना पड़े। बहुत ही आसान तरीका है, तो चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं। अगर बात करें दोस्तों, किसी भी तत्व या फिर यौगिक की oxikaran sankhya जब निकालते हैं तो उसके लिए हमें कुछ तत्व के oxikaran sankhya याद करने होते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पर एक कैटेगरी वाइज यहाँ पर रख दिया ताकि आपका जो माइंड है वो इधर उधर ना भटके, आप आसानी से चीज़ों को याद कर सकें। ठीक, अब यहाँ से देखिए धनायन। धनायन में बात करें दोस्तों, जो वर्ग ए है ना, क्योंकि जो वर्ग फर्स्ट ए और फर्स्ट बी चलता है उसमें आप देखे होंगे एक में क्या है, क्षार धातु होता है, एक क्या होता है, क्षारीय मृदा धातु के रूप में, ठीक है ना। तो उसी में यहाँ पर दोनों कैटेगरी अलग है। जो पहले वाले में है, जिसे ट्रिक के तरह से आप याद कैसे करेंगे कि हाय लैला ने किया रब से फरियाद। क्या किया जनाब कि लैला ने क्या किया, रब से फरियाद कर दिया भाई साहब। तो इसका मतलब कि हाय यानी हाइड्रोजन है, लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, इस तरह से जो है दोस्तों, जो फर्स्ट ए में जितने भी तत्व हैं, तो हाय लैला ने किया रब से फरियाद, तो इसमें क्या है, सभी तत्वों के जो oxikaran sankhya है वो क्या होता है, धनात्मक यानी प्लस एक होता है। oxikaran sankhya होता क्या है, किसी भी तत्व या फिर यौगिक के अणु में उपस्थित परमाणुओं पर जो चार्ज होते हैं वही होते हैं oxikaran sankhya, है ना, उसी को oxikaran sankhya कहते हैं। तो ये फर्स्ट ए वाला होगा, हो गया। सेकंड वाले में क्या है कि जैसे बहुत लोग इसको ट्रिक अपने तरीके से याद करते हैं ना, लेकिन हमारा जो तरीका है वो है कि बेचारे मजनू का सर बड़ा रूठा, और कुछ लोग कहते हैं कि बेटा मांगे कार स्कूटर और जो, अ, बाप बैठकर रोए, है ना। भाई महंगाई में स्कूटर मांगेंगे तो रोएंगे जनाब। तो आप, आपका, आपकी मर्जी, आप जिस तरह से इसको याद कर सकते हैं याद कर लीजिए। बाकी अगर नहीं भी पता है ट्रिक तो बेचारे मजनू का सर बड़ा रूठा, इसमें क्या है, जितने भी तत्व हैं सब पे जो प्लस दो दिख रहा है, इसका मतलब इनकी जो oxikaran sankhya है प्लस दो है। तो आप देखिए कितना सिंपल तरीके से याद हो गया। दूसरा है ऋणायन। ऋणायन में क्या है कि फूल कली बरखा आई, है ना, क्या बात है, फूल कली बरखा आई, फूल कली बरखा आई, मतलब जो क्या है, बात करें दोस्तों, अ, उसमें वर्ग सत्रह के, वर्ग सत्रह, ठीक है ना, जो जिन्हें हैलोजन तत्व भी कहा जाता है, उसमें जो है सब पे क्या है, निगेटिव चार्ज होता है, यानी फूल कली बरखा आई, फूल कली बरखा आई, ये क्या है, माइनस एक सब है। इसके अलावा क्या है, सी एन साइनाइड है, ओ एच है और ऑक्सीजन पे माइनस दो, तो ये क्या है, ये जैसे सल्फेट है, एस ओ फोर है तो माइनस दो, तो इसने जहाँ से ये जो आपको दिख रहे हैं सब पे माइनस चार्ज होता है, ठीक है ना। अब किस पे प्लस है, मतलब किस पे माइनस दो है, किस पे माइनस एक है, ये यहाँ पर आपके सामने है। नेक्स्ट है उदासीन, जिन पे ना कोई प्लस हो ना माइनस हो, वो क्या होते हैं, उदासीन। उदासीन में क्या है, जैसे जल है, ठीक ना, एक्वा पढ़ा जाता है, जैसे एच टू ओ है, एन ओ है, एन एच थ्री है, सी ओ है, ई एन, ये क्या है, अमोनिया से व्युत्पन्न ये भी यौगिक होते हैं, यानी एमीन का ही हो, ये क्या होते हैं, सदस्य होते हैं, ठीक। और सी टू एच फोर है, तो इन सब का जितने आप देख रहे हैं ये कहीं पर भी आ गए तो इनका जीरो ही होगा oxikaran sankhya. अब यहाँ से आपके सामने कुछ यौगिक हैं, है ना, कुछ क्या है, यौगिक हैं, और इन्हीं के oxidation number को फाइंड आउट करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ से हम इसको देख लेते हैं, जैसे N A H two P O four में P की oxikaran sankhya निकालना है, तो एन ए है, एन ए का कितना है, प्लस एक है, तो प्लस एक रख दिया, ठीक है ना। फिर उसके बाद प्लस एच टू है तो दो आगे लाए क्योंकि यहाँ पे दो है, H का भी प्लस एक हो जाएगा दोस्तों। फिर P जिसका पूछे X आप रख दीजिए, ठीक, X हो गया, और यहाँ से प्लस करके ये चार आपको दिख रहा है, चार आगे ले गए, और उसके बाद O का कितना होता है, O का कितना है इसमें देख लीजिए, O का माइनस दो है तो यहाँ से माइनस दो हो गया, और इस पे यहाँ पर कोई चार्ज होता तो बराबर लिख देते, कोई चार्ज नहीं है बराबर जीरो लिख दिए, ठीक है ना। इसको अब थोड़ा सही ढंग से लिखेंगे, कैसे लिखेंगे ध्यान दीजिएगा। ये क्या है, एक है और प्लस ये दो कम यहाँ से दो हो गए, प्लस यक्स और ये चार दूना कितना हो गया आठ, माइनस का आठ हो गया बराबर जीरो हो गया, ठीक है ना। ये कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया दो एक तीन, यानी एक्स, एक्स माइनस ये तीन है, ये आठ है, आठ में से आठ में से हमें घटाना है, ठीक है ना। आठ से कितना पाँच घटाना है, क्योंकि घटाएंगे क्यों, क्योंकि ये माइनस है, बड़ा है, तो यहाँ से प्लस तीन है और ये माइनस का आठ है, तो यहाँ x minus पाँच हो गया बराबर जीरो, यानी इसका कितना आ गया प्लस पाँच, चिन्ह के साथ रखते हैं, यानी जो इसमें क्या है पी फास्फोरस की जो oxidation number है वो है पाँच। इस तरह से निकाल लेंगे, ठीक है ना। इजी है, बहुत ही इजी है, ठीक। अब इसमें देखते हैं, ठीक ना, इसको देख लेते हैं बराबर, ये जीरो उधर जा रहा है, इसमें देखेंगे N A H S O four, ठीक, N A H S O four, तो क्या करेंगे दोस्तों, ध्यान से समझिएगा, एन ए का है प्लस एक करेंगे, ठीक, हमें निकालना कित-, किसकी है, सल्फर की, प्लस के बाद यहाँ पे H है तो H का भी प्लस एक करेंगे, इसको कोष्टक में रख दीजिए, इसका भी प्लस एक करेंगे, ठीक, और उसके बाद फिर प्लस लगाए यहाँ पर, ठीक, प्लस लगा दिए हैं। अब यहाँ से S है, S का कितना X मान लेंगे, और प्लस का O4 है, O यहाँ से देखिए चार ले गए, ऑक्सीजन का माइनस दो हो गया और बराबर का जीरो लिख दिए, ठीक ना, इसी तरह हो जाएगा। इसमें भी क्या निकालेंगे, ये कितना एक एक दो हो गया और प्लस यहाँ पे x हो गया और उसके बाद माइनस का ये कितना हो गया, चार दूने कितना आठ, माइनस का आठ बराबर जीरो हो गया। तो यहाँ से लिखेंगे x minus ये छः, क्योंकि ये माइनस आठ है, ये प्लस दो है, x minus छः बराबर जीरो और x बराबर कितना हो गया, प्लस का छः, कितना प्लस का छः, यहाँ से आ गया इसका, है ना, कितना आ गया कि इसका आ गया S, S मतलब सल्फर का। इसी तरह इसमें जब निकालेंगे क्या हो जाएगा, कह रहा है कि के फोर, के फोर, के फोर है तो यहाँ से चार रखेंगे दोस्तों, एफ का निकालना है के, और के का कितना होता है प्लस एक, प्लस एक रख दिए, ठीक ना, और प्लस का, और उसके बाद एफ ई का है एक्स लिख दिए और प्लस का सी एन, ध्यान दीजिएगा सी एन ये छः लगा है, छः लगा दिए, और सी एन, सी एन का माइनस एक रख दिए और उसके बाद बराबर जीरो, बराबर जीरो इसलिए क्योंकि यहाँ पर कोई भी चार्ज उपस्थित नहीं है, ठीक। तो ये हो गया चार प्लस एक्स माइनस छः बराबर जीरो, तो x minus दो बराबर जीरो हो गए, है ना, क्योंकि छः में से यहाँ से चार घटाएंगे, माइनस छः है ये ना, तो यहाँ से क्या हो जाएगा x बराबर ये उधर जाएगा प्लस का दो, ये यहाँ से इसका निकल आया, ठीक। अब उसके बाद क्या करेंगे, इसमें देखेंगे, ठीक है, चलिए इसको निकाल लेते हैं। इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे एफ ई किसकी निकालेंगे, एफ ई की निकालेंगे, क्योंकि एफ ई की हमें पता नहीं है, सी एन का पता है, तो इसको एक्स मानेंगे प्लस ये छः है, छः लगा दिए, सी एन का माइनस एक होता है, बराबर अब की बार चार्ज है माइनस का, यहाँ पे फोर है तो यहाँ माइनस का फोर लिख देंगे, ठीक। फिर लिखेंगे एक्स माइनस ये सिक्स और बराबर का माइनस का फोर हो गया। अब देखिए x अब भेज देंगे, ये माइनस का छः है उधर जाएगा प्लस का छः, तो छः में से चार गए प्लस का दो हो गया, तो ये आ गया प्लस का दो, x बराबर कितना आ गया दोस्तों, प्लस दो, इसका ये oxikaran sankhya निकल गया, ठीक है ना। अब निकालेंगे इसमें किसका, इसमें पीटी यानी प्लेटिनम की निकालेंगे, तो जिसका निकालना है x मानिए प्लस तीन आगे लाइए और उसके बाद एन एस थ्री के लिखेंगे, एन एस थ्री कितना क्या है, उदासीन है, जीरो हो गया, ठीक। और उसके बाद प्लस सी एल है क्लोरीन, तो कितना हो गया माइनस का एक, इसमें देख लीजिए फिर कितना लिखेंगे, माइनस का एक लिखेंगे और बराबर का जीरो, कोई चार्ज नहीं है। तो ये हो जाएगा x minus one बराबर जीरो, क्योंकि ये तो जीरो हो गया है, माइनस वन बचा है केवल, तो x बराबर हो जाएगा दोस्तों प्लस का वन, यही इसकी oxidation number हो गई। इस तरह से इसमें भी निकालेंगे प्लेटिनम की, तो इसका x मानेंगे प्लस, अब देखिए C two H four, C two H four कहीं दिख रहा है? जी बिल्कुल जनाब, ये दिख रहा है ना, तो ये क्या है, उदासीन है, तो उदासीन है तो क्या लिख देंगे, जीरो लिख देंगे, प्लस तीन है और उसके बाद सी एल है, सी एल पे माइनस एक बराबर यहाँ से चार्ज क्या है, माइनस एक है, ठीक। यहाँ से लिखेंगे क्या, x लिखेंगे और ये तो जीरो हो गया, x minus three बराबर माइनस वन। अब यहाँ से इसको x बराबर जब लिखेंगे दोस्तों, ये माइनस थ्री है उधर जाएगा प्लस तीन हो जाएगा, तीन में से एक घटा देंगे डायरेक्टली कितना हो जाएगा, यहाँ से प्लस का दो आ जाएगा, है ना। कितना आएगा दोस्तों, प्लस का दो, क्योंकि ये माइनस एक है, ये जाएगा उधर प्लस, तीन में से एक घटाओगे तो प्लस का दो आया, ठीक। अब इसी तरह से इसमें निकालेंगे, क्या है, Z N H two O है, उसके बाद ओ एच है, प्लस का यहाँ पे चार्ज है, तो जेड एन का निकालना है जिंक का, एक्स मानिए प्लस एच टू ओ, देखिए ये तीन लगा है, तीन लगा दीजिए, एच टू ओ का कितना हो जाएगा, उदासीन है, एच टू ओ जीरो हो जाएगा, ठीक, प्लस ओ एच है तो उसमें माइनस वाले में देखिए ओ एच पे क्या है, माइनस एक है, बराबर यहाँ पे प्लस एक चार्ज है, प्लस क्या है, एक चार्ज है, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा x minus one और बराबर का कितना हो जाएगा, प्लस का वन, ठीक है ना। तो यहाँ से कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x बराबर, ये माइनस का वन है उधर जाएगा तो प्लस का वन, तो यहाँ से कितना हो जाएगा x plus, sorry x बराबर कितना, प्लस दो हो जाएगा, क्योंकि ये माइनस एक है उधर जाएगा तो प्लस एक और एक एक मिलके ये दो हो गया, ठीक है ना। अब इसका निकालेंगे, इसमें किसका, सी ओ कोबाल्ट का निकालेंगे। अब देखिए तीन है तो तीन आगे रखिए, तीन क्या करिए आगे रखिए, के का कितना होता है, प्लस एक है, देख लीजिए पहले वाले में, और उसके बाद दोस्तों रखेंगे सी ओ का एक्स रखेंगे और उसके बाद प्लस सी टू ओ फोर, कहीं दिख रहा है सी टू ओ फोर, ऋणायन वाले में देखिए माइनस का दो चार्ज है, ठीक है ना, लेकिन ये तीन आगे लगा है, तीन आगे रख लीजिए, सी टू ओ फोर का माइनस का दो चार्ज है, बराबर कोई यहाँ पे चार्ज नहीं है, जीरो लिख दिए, ठीक। लिखेंगे इसको कितना, इसको लिखेंगे, हाँ ध्यान दीजिएगा, इसको लिखेंगे कितना कि तीन प्लस एक्स माइनस छः बराबर जीरो। अब देखिए ये छः में से तीन घटाएंगे माइनस का तीन, ठीक, माइनस के तीन, यानी इसको हम ऐसे कर सकते हैं x minus x minus तीन बराबर जीरो, या डायरेक्टली हम इसको x बराबर लिख सकते हैं प्लस का तीन। यही क्या हो जाएगा, oxikaran sankhya निकल आएगी, ठीक है ना, किसकी, कोबाल्ट की। अब यहाँ से है M N H two O है, सिक्स लगा है, एस ओ फोर है, इसमें क्या एम एन, ठीक है ना, एम एन यानी मैग्नीज की निकालेंगे तो एम एन को एक्स मानेंगे प्लस छः है, छः लगा दिए, और एच टू ओ जल कहाँ गया, जल ये है उदासीन है, जीरो है, ठीक है ना, और प्लस का S O four, S O four क्या है दोस्तों, एस ओ फोर ये दिख रहा, एस ओ फोर का कितना, माइनस का दो, बराबर कोई चार्ज नहीं है तो जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा x माइनस दो बराबर जीरो, ये दिन क्या हो जाएगा, ये यहाँ से x बराबर कितना हो जाएगा, x बराबर, हाँ उधर जाएगा प्लस का दो, यही इसका oxikaran sankhya हो जाएगा। इस तरह से आप किसी भी यौगिक के oxikaran sankhya को बहुत ही सिंपल तरीके से निकाल सकते हैं, है ना। तो मज़ा आई इस वीडियो में, अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्यार से एक लाइक कर देना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि मिलते रहते हैं हम ऐसे ही मज़ेदार टॉपिक के साथ। Love you, bye bye, take care.